उपन्यास कसप, फ़ाइल संख्या चार। डीडी बरेली जाकर रहा। सभी आशंकित थे कि यही उसका अगला खतरनाक कदम हो सकता है। गुड़िया और बब्बन ने उससे आग्रह किया कि कुछ दिन नैनीताल ही रहे और फिर उनके साथ रामगढ़ चले, एक हफ़्ता शिवदा के सेब बागान में बिताने। बबली दी उससे अपने साथ लखनऊ चलने का निहोरा करती रहीं। डीडी ने कहा कि नहीं, मैं रानीखेत जाऊँगा। तब गुड़िया ने कहा कि मैं भी तेरे साथ चलूँगी, वहाँ मेरी एक सहेली है। डीडी को अब ये कहना पड़ा कि रानीखेत जाने का इरादा बदल दिया है। गंगोली हाट जाऊँगा पूजा करने। इस पर बबली दी ने उससे अनुरोध किया कि अपने साथ मैजू को भी ले जाए, पुण्य होगा। बुढ़िया की बहुत दिन से इच्छा हो रही गंगोली हाट जाने की। वो जाकर मैजू को बता भी आई। अब डीडी को कहना पड़ा कि सीधा गंगोली हाट नहीं जा रहा हूँ, ट्रैकिंग करूँगा। बब्बन ने कहा कि पैदल घुमक्कड़ी में अल्मोड़ा तक मैं भी साथ रहूँगा। डीडी ने घुमक्कड़ी का इरादा बदल दिया। उसने घोषणा की कि तुरंत बंबई जाना है। गनीमत कि किसी ने उसके साथ बंबई या दिल्ली चलने की बात नहीं की। इतना ज़रूर हुआ कि चिर शंकालु बब्बन टिकट खिड़की पर साथ आकर रहा और डीडी को दिल्ली तक का टिकट लेना ही पड़ा। ये प्रथा है नवयुवकों में कि जो भी पहाड़ छोड़कर चला जाता है मैदानों की ओर, वो पीछे छूट जाते अपने साथियों को चूँगी देकर जाता है। आने वाला टॉल नगर पालिका स्वागत करने का लेती है और जाने वाला टॉल युवा मंडली विदा करने का। डीडी ने, जिसे दिल्ली नहीं बरेली जाना है, दिल्ली तक के टिकट में व्यय हुई राशि भी मन ही मन इस चुंगी में जोड़ ली। दिल्ली के बस से डीडी रामपुर उतर गया, वहाँ से बरेली गया और छावनी में खोज खाज कर कर्नल शास्त्री की कोठी पर जा पहुँचा। कर्नल साहब डीडी की हिमाकत देखकर स्तब्ध हो गए। डीडी की भेजी पर्ची के टुकड़े टुकड़े करके उन्होंने बैटमैन से कहा कि उस लड़के को धक्के मार मार कर निकाल दो। फिर अपने आदेश में उन्होंने संशोधन किया, तुम रहने दो, हम जाकर मारेंगे धक्के। लेकिन कर्नल शास्त्री को मिसेस गौरी शास्त्री, गौरी जिन्हें नाज है अपने नाम के बंगालीपन पर, कि साधारण कुमाऊनी औरतों की तरह गौरा नहीं कहलाती, ने रोका। वो अपने अपेक्षाकृत निकट किंतु निर्धन मौसिया ससुर के यहाँ विवाह में नहीं गई थीं, क्योंकि उन्हें अपने दूर के रिश्ते से फूफा, जो जज साहब थे, की बेटी के ब्याह में जाना था। लेकिन इस बीच वो सुन चुकी थी कि नैनीताल वाले विवाह में बेबी के प्रसंग में क्या हुआ।
मिसेस शास्त्री ने कर्नल साहब को सुझाव दिया कि कार्तिक डार्लिंग, तुम भीतर चले जाओ and let me handle this boy. Batman ने आकर बताया कि साहब तो बिज़ी हैं, मेम साहब ने आपको याद किया है। डीडी ने थोड़ी राहत महसूस की। वो गाली गलौज और हाथापाई का सामना करने की मनस्थिति में था नहीं। लेकिन गौरी शास्त्री की एक झलक देखकर ही उसे प्रतीति हो गई कि इससे तो अच्छा होता कि कर्नल जोशी टकराते। गौरी सिर से पाँव तक आभिजात्य की प्रतिमा निकली और आभिजात्य की उपस्थिति मात्र मध्यवर्गीय मन के लिए किसी भी गाली, किसी भी प्रहार से अधिक हीन भावना प्रद होती है। गौरी के पहरावे, श्रृंगार की हर वस्तु घोषित कर रही थी कि मैं जितनी सादी हूँ, उतनी ही महँगी भी। और गौरी का शरीर ये घोषित कर रहा था कि मैं इस पहरावे, श्रृंगार, अलंकार का ऊबे होने की हद तक आदी हूँ। मिसेस शास्त्री ने मुस्कुराकर और हाथ जोड़कर डीडी का अभिवादन किया और खुरदुरेपन से अपरिचित अपनी उंगलियों से एक सोफे की ओर इशारा किया कि बैठ जाओ। डीडी समझता था कि मिसेस शास्त्री अंग्रेज़ी में बोलेंगी या फिर साफ़ सुथरी हिंदी में। डीडी का मध्यवर्गीय मन आभिजात्य की कल्पना करते हुए नवधनाढ़ता तक ही जो पहुँच पाता था। किंतु मिसेस शास्त्री ने खांटी कुमाऊनी में वार्तालाप किया। उनका उच्चारण निर्दोष था और लहजा वैसा जिसे बब्बन जैसे मसखरे फुरफुरेंट कहते हैं। ये लहजा सुनने वालों को बता देता है कि बोलने वाला उनका वंशज है जो राजाओं के दीवान रहे, अंग्रेज़ों के जज प्रशासक। इतने मिर्मिंग ढंग से औपचारिक और इतने औपचारिक ढंग से आत्मीय है ये प्रशासकीय लहजा कि मध्यवर्गीय कान को गोरे साहब की अंग्रेज़ी से भी अधिक अपमानजनक मालूम होता है। गौरी अनुमति चाहती हैं देवी दत्त से कि उसे देविया कहें। डीडी कहना उन्हें बहुत फूहड़ मालूम होता है। वे जानना चाहती हैं देविया से, नैनीताल में सब कुशल तो है? रास्ते में कोई तकलीफ़ तो नहीं हुई? बरेली में कितने दिन ठहरने का विचार है? सामान कहाँ है? वो चाय पीना चाहेगा या शरबत? डीडी से अपने देविया अवतार में यही कहते बनता है कि मेरा यहाँ ठहरने का कोई विचार नहीं है। मुझे आज ही दिल्ली जाना है और वहाँ से सीधे बंबई। एक मित्र से मिलने के लिए बरेली रुक गया था। दया की एक ऑटोग्राफ बुक मेरे पास रह गई है, सोचा लौटा दूँ। आप लोगों से भी भेंट घाट हो जाएगी इसी बहाने। भेंट घाट यानी मुलाकात।
गौरी ने ऑटोग्राफ बुक सधन्यवाद ग्रहण की और मेज पर रख दी। उसे उलट पुलट कर देखने की कोई आवश्यकता नहीं समझी। गौरी ने टिप्पणी की कि देबिया ने आकर अच्छा ही किया, क्योंकि इसी तरह मिलते जुलते रहने से अपने परायों का पता चलता है। गौरी ने फिर जानना चाहा कि देबिया क्या पीना चाहेगा। क्या चाय और शरबत के विषय में उसके उत्साह की कमी को इस ओर इंगित कर रही हैं कि वो कुछ और पीना चाहेगा? क्या उसके लिए बियर मंगवाई जाए? देबिया को कहना पड़ा, चाय पी लूँगा। देबिया को चाय पिलाई गई। देबिया से साहित्य और सिनेमा के बारे में आमतौर से तो देबिया के साहित्यिक सिनेमाई कैरियर के बारे में खास तौर से ऐसी बातचीत की गई जो अति जिज्ञासा से अछूती थी। देबिया को बताया गया कि रात बाहर खाना है, वरना उसे भोजन के लिए आमंत्रित किया जाता। चाय खत्म हो चुकी थी। गौरी ने सोफे के हत्थों पर दबाव डालते हुए कहा अच्छा किया आ गया। फिर कभी बरेली आए तो ज़रूर मिलना। डीडी ने आखिरी क्षण में साहस बटोरा। मैं बेबी से मिलना चाहता था। वो इस समय नहीं है। देबिया विदा लेता है। गौरी आग्रहपूर्वक गेट तक छोड़ने आती है। गेट पर ठिठक कर डीडी पूछता है, क्या सचमुच? सचमुच क्या? बेबी घर में नहीं है? किसी को उसके घर जाकर झूठा कहना शिष्टाचार नहीं। गौरी का स्वर कतई कठोर नहीं है। माफ़ कीजिएगा, मेरा मतलब वो नहीं था, डीडी कहता है और नज़र बंगले की छत की ओर उठाता है जहाँ बेबी खड़ी हुई है। गौरी गेट बंद कर देती है, नमस्कार करती है। नायक हाथ जोड़ देता है। वहाँ छत पर नायिका भी, अति नाटकीयता से। नायक जानता है कि अब उसे इसी बंगले की परिक्रमा करते रहना होगा। नायिका जानती है कि नायक परिक्रमा करके रहेगा। नायक बंगले का चक्कर तीन चौथाई ही लगा पाता है हर बार। सामने जाना निरापद नहीं। यूँ अगल बगल और पिछवाड़े भी पकड़ लिए जाने की कुछ आशंका तो है। नायिका नायक के समानांतर बंगले की छत की तीन चौथाई परिक्रमा कर रही है और निशब्द कुछ बोल रही है। जब भी सब तरफ़ से आश्वस्त होकर नायक निगाह छत की ओर उठाता है, नायिका के होठों को हिलता हुआ पाता है। क्या कह रही है वो? या कि गा रही है वो?
नायक कभी कभी निगाह उठाने के साथ साथ हथेली से इशारा करके जानना चाहता है कि तू क्या कह रही है। और वो हथेली से इशारा करती है, धीरज धर, ध्यान दे, समझने की कोशिश कर, मैं कह रही हूँ। होंठ धीमे धीमे हिलते हैं कि एक एक निशब्द शब्द स्पष्ट हो सकें। नायक समझने की कोशिश करता है और फिर हथेली नचाकर बताता है, कुछ पल्ले नहीं पड़ा। नायिका अपनी त्योरियों पर बल डालती है, तर्जनी कनपटी पर रखती है, सिर एक ओर झुका लेती है। सोच रही है कि कैसे समझाऊं। फिर वो पहला निशब्द शब्द उचारते हुए तर्जनी से नायक की ओर इशारा करती है, तू। नायक अपने पीछे नीचे देखता है कि शायद वहाँ कोई वस्तु हो जिसे इंगित किया जा रहा है। पीछे बोगनबेलिया का झाड़ है। वो उसका एक फूल तोड़कर इशारे से पूछता है, ये? नायिका सिर हिलाती है। उंगलियों को उंगलियों पर बजाती है कि क्या करूँ, कैसे समझाऊं? फिर वही शब्द, निशब्द उचारते हुए तर्जनी से बार बार नायक की ओर इशारा करती है, तू तू तू। नायक आखिर समझता है। तर्जनी से अपना सीना ठोकता है, मैं? नायिका सिर हिलाती है और फिर वही ध्वनिहीन वाक्य दोहराती है। तीन शब्द हैं वाक्य में। पहला तू है तो अंतिम कोई क्रियापद होगा। था। तू कहाँ था? लेकिन ये तो कोई बात नहीं हुई। नायिका उसी वाक्य के उसी शब्द क्रम पर होंठ हिलाए जा रही है। अंतिम शब्द है भी हो सकता है। तू डैश है, रिक्त स्थान को भरिए। अच्छा, बच्चा, प्यारा, पगला, लाटा। नायक अब इस समस्या से इतना उलझ गया है कि चहलकदमी करना उसने छोड़ दिया है। सभी खतरों से वो बेखबर है अब। जो भी है वो शब्द, उसके अंत में आ की मात्रा नहीं है, इसलिए नायक नायिका के लिए न प्यारा हो सकता है न लाटा। इस शब्द के अंत में तो ऊ की मात्रा है। ऐसा शब्द क्या हो सकता है जो छोटा सा हो, जिसके अंत में ऊ की मात्रा हो और जो नायिका नायक के लिए प्रयुक्त कर सके? उल्लू? उल्लू, डीडी, जिसके एकांकियों की धूम है, जिसकी कहानियों का संग्रह प्रशंसित है, जिसकी कविताएँ दूसरा सप्तक में लिए जाने की खबर उड़ी थी, जिसे एक फ़िल्म में प्रमुख सहायक दिग्दर्शक का और एक में अतिरिक्त संवाद लेखक का क्रेडिट मिल चुका है, वो उल्लू?
निश्चय ही नायक को समझने में कहीं कोई गलती हो रही है। बात इशारों से परे पहुँच चुकी है। मैं क्या हूँ? नायक चुनौती भरे स्वर में चीखता है और फिर कई बातें एक साथ होती हैं। कर्नल साहब का एल्सेशियन, जो इधर कुछ देर से ध्यानमग्न नायक पर बाड़े के उस पार से जिज्ञासु शंकालु दृष्टि डाल रहा था, चीखना सुनकर भौंकता है और नायक पर झपटने को होता है। गनीमत है कि वो बंधा हुआ है। नायिका कहती है, बुद्धू, और जीने की तरफ़ भाग जाती है। कर्नल साहब खुद बरामदे में आ जाते हैं। नायक के पास ये तय करने के लिए समय नहीं कि नायिका ने बुद्धू उस निस्वन वाक्य में और तू और है के बीच की जगह भरने के लिए कहा था, या कि ये नायक के चीखने पर एक स्वतंत्र टिप्पणी थी। इससे आपको हमें कोई विशेष अंतर ना पड़े, पर नायक को सुना पड़ता है। पहले तू उल्लू है, फिर तू बुद्धू है, हो तो गाली गलौच वाला मामला बनता है। लेकिन अगर पहले तू बुद्धू है, वात्सल्य, और फिर तू बुद्धू है, विस्मय हो तो प्यार व्यार का मामला हो सकता है। नायक भाग रहा है और भागते हुए इस प्रकार सूक्ष्म विवेचन संभव नहीं। नायक भाग रहा है क्योंकि कर्नल साहब ने मांग की है कि शत्रु से निपटने के लिए मुझे हथियारबंद किया जाए। नायक भाग रहा है क्योंकि वो जानता है कि भागकर कहीं नहीं जा सकता, यहीं लौटना है। नायक के पौरुष के आगे संप्रति प्रश्न चिन्ह सा लगा होने के बावजूद सैद्धांतिक स्तर पर यह शंका उठ सकती है कि ये कथानक पुरुष सत्तात्मक हुआ जा रहा है। अस्तु, नायिका की ओर से कुछ निवेदन करने की अनुमति चाहूँगा। किंतु कुछ और कहूँ, इससे पूर्व ये स्वीकार करना अपना कर्तव्य समझता हूँ कि नायिका के निरूपण में मेरा स्वयं पुल्लिंग होना बाधक है। इस विषय में हुए साहित्यिक शास्त्रार्थ में से तीन स्थापनाओं का उल्लेख कर देना श्रेयस्कर होगा। पहली ये कि पुरुष अपने साहित्य में स्त्रियों की भूमिका सीमित रखते हैं और उस सीमित भूमिका का निरूपण भी पुरुष सत्ताक मानकों के अनुसार करते हैं। दूसरी ये कि हिंदी कथाकार नारी को पूज्या मानते हैं। कभी पुष्प गंधाक्षत और मंत्रोच्चार से, कभी लात घूसे और गाली गलौज से। अतएव उस सामान्य नारी का निरूपण करना उसके लिए असंभव है, जो न चंडी है, न रंडी। तीसरी ये कि हिंदी लेखक का सहवास का अनुभव इतना सीमित और दरिद्र होता है कि अपने में यही अनंत आश्चर्य का विषय है कि नारी पर लिखने के लिए उसका कलम भी कैसे उठ पाता है।
कलम किसी तरह उठ ही गया है तो नायिका के संदर्भ में भी कुछ लिखना ही होगा। पहली बात, नायिका अब भी अपने को नायिका नहीं, बेबी ही समझती है। अभी तक उसे ये विश्वास नहीं हुआ कि परमात्मा ने प्रेम की कोई पटकथा लिखी है और बेबी को नायिका की भूमिका सौंप दी है। दूसरी बात, बेबी को सभी पुरुष विचित्र और हास्यास्पद मालूम होते हैं। ये स्वस्थ दृष्टिकोण उसने नारी मुक्ति आंदोलन शुरू होने से बहुत पहले प्राप्त कर लिया था। कदाचित इसलिए कि वो चार भाइयों की अकेली बहन थी। तीसरी बात, बेबी को डीडीटी नामक ये पुरुष विशेष रूप से विचित्र और हास्यास्पद मालूम हुआ है प्रथम साक्षात से, और दिन प्रतिदिन वो मूल्यांकन सुदृढ़ होता जा रहा है। इसे प्रेम के प्रादुर्भाव का लक्षण माना जा सकता है कि बेबी के मन में कोई ऐसा या कि वादी प्रश्न नहीं उठा है। डीडी मुझे विशेष रूप से विचित्र इसलिए लगता है कि वो मुझसे अलग भी वैसे ही विशेष रूप से विचित्र है, या कि इसलिए कि वो मेरे संदर्भ में ही विशेष रूप से विचित्र और हास्यास्पद हुआ जा रहा है, नितांत प्रीतिकर ढंग से। चौथी बात, डीडी को अपनी तरफ़ से अस्वीकार करने का अधिकार बेबी किसी और को दे नहीं सकती। स्वीकार करेगी, अस्वीकार करेगी, स्वीकृति अस्वीकृति स्थगित रखेगी स्वयं ही। इसलिए उसे कर्नल साहब का इस मामले में हस्तक्षेप नितांत आपत्तिजनक मालूम हुआ है। पांचवी बात, बेबी को ये कुल मिलाकर अच्छा लगा है कि डीडी ने भी इस मामले का फैसला किसी और को नहीं करने दिया है। गिरता पड़ता वो उसके पीछे चलता ही चला आ रहा है। बहुत जवां मर्द ना सही, अपनी जिद के लिए नायकोचित साहस तो जुटा ही रहा है। छठी बात, बेबी इस बात के लिए भी डीडी की प्रशंसा करना चाहेगी कि उसने गलत फ्रांसीसी में ही सही स्पष्ट कहा है कि जिलेम्बू, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, और एक बार नहीं बारंबार कहा है। और लड़कों की तरह वो भेल जेब यानी हिप पॉकेट से जेबी कंघी निकालकर बाल संवारने में या टाई अथवा मफलर को ठीक से जमाने में या एक दूसरे से लिपट चिपक कर हाय जालिम मार का फप्तियाँ कसने में या अपनी मर्दानगी की। मैंने साले को दो दिए हाथ खींच के, किस्म की डींग मारने में ही व्यस्त नहीं रहा। और लड़कों की तरह उसने ये नहीं चाहा कि मैं आकर्षित हूँ, मैं कोई बेवकूफ़ी की बात कहूँ या उधार मांगे नोट्स के बीच में पत्र लिखकर रख दूँ। आकर्षित ये खुद हुआ, बेवकूफ़ी की बातें भी इसी ने कही हैं।
जिज्ञासा हो सकती है कि क्या बेबी, भले ही वो संप्रति नायिका बनने को प्रस्तुत न हो, नायक के विषय में किसी प्रकार की भी कल्पना इस बीच एकांत क्षणों में करती रही है? इसका उत्तर है हाँ। किंतु इस हाँ को लेकर उड़ना बहुत उचित न होगा। स्थिति ये है कि बेबी एकांत क्षणों में इतना ही सोचती रही है कि डीडी को खतरनाक खिलंदड़ी और शरारतों में अपना साझीदार बनाकर देखूँ, बहुत मज़ा आएगा। शरारत का मज़ा और डीडी की प्रतिक्रिया का मज़ा। उदाहरण के लिए डीडी से कहा जा सकता है, चलो रात को किसी के बाड़े से ककड़ियाँ चुराएँ। ककड़ियाँ चुराने की शरारत फितना किस्म के लड़के तो करते हैं और सो भी गिरोह में। लड़कियों का ऐसी शरारत से कोई संबंध नहीं होता। एक लड़की की संगत में एक लड़की की प्रेरणा पर डीडी ककड़ी चोर की भूमिका का निर्वाह कैसे करेगा, इसकी कल्पना बहुत सुखद मालूम होती रही है बेबी को। इसी तरह उसने ये भी सोचा है कि डीडी को लेकर मथुरा सदन जाए, जिसके मालिक मैदान में बस गए हैं, जो सरकार ने किराए पर लेकर एक देश वाली अफसर को इस वर्ष दे रखा है और जहाँ खुबानी बहुत बड़ी और मीठी फलती है। डीडी की ज़िम्मेदारी ये हो कि वो बिना किसी से पूछे ताछे दिन दहाड़े खुबानियाँ तोड़कर बेबी को देता जाए। जब टोका टाकी डांट डपट हो तो कथाकार डीडी पूरे आश्वासन से इस आशय की कहानी गढ़कर सुनाए कि बेबी की वृद्धा नानी, जो इस कोठी को बनाने वाले मथुरा दत्त जोशी की सगी बहन है, विक्षिप्त सी हो गई हैं और उन्होंने घर में सवेरे से तूफ़ान मचा रखा है कि अपने भाई के घर की खुबानियाँ खाऊँगी। जाओ मथुरदा से मांग लाओ। उनको बाज़ार से लाकर खुबानियाँ दी गईं, लेकिन उन्होंने उठाकर फेंक दी। यहाँ की खुबानियाँ वो खूब पहचानती हैं। प्रतिवर्ष खाती जो रही हैं। ये दो उदाहरण मेरे विचार से पर्याप्त होंगे। अतिरिक्त उदाहरण बेबी की उर्वर मेधा का ही अतिरिक्त साक्ष्य प्रस्तुत कर सकते हैं। इनसे हमारे इस मूलभूत प्रश्न का उत्तर नहीं मिल पाता कि क्या बेबी को किसी सीमित अथवा विशिष्ट अर्थ में ही सही डीडी से प्यार हो गया है? इस प्रश्न का सकारात्मक और नकारात्मक दोनों प्रकार का उत्तर सूझता है। पक्ष विपक्ष में काफ़ी कुछ कहने की संभावना है, किंतु मुझे भय है कि उस स्थिति में मैं बहुत विरल और बिखरा हुआ सा लेखन करने का दोषी ठहरूँगा। अस्तु कथा वस्तु पर ध्यान देना समीचीन होगा।
बेबी नैनीताल छोड़ते समय जो नाराज़ हुई, सो अब तक नाराज़ ही चली आ रही है। नाराज़, लेकिन नासाज नहीं। मुँह फुलाकर बैठ जाना अथवा बंद कमरों में सिसकते रहना उसे पसंद नहीं है। वो पूरी तरह से शांत सामान्य है। केवल ठुलदा पर उसने प्रकट कर दिया है कि तेरा आचरण मुझे कतई पसंद नहीं है। बेबी ठुलदा से इस तरह व्यवहार कर रही है, मानो वो कसूरवार बच्चे हों, जिन्हें उसने दंडित करने के लिए ठुकरा रखा है। सबसे वो हंस बोल रही है। ठुलदा की ही बातों का रूखा सूखा सा जवाब दे रही है। ठुलदा की इच्छा होती है कि बेबी को पीट कर रख दें, लेकिन वो जानते हैं कि बेबी को पीट भले ही दें। पीट कर रख वख देना उनके क्या किसी के वश का नहीं है। उन्हें यह भी मालूम है कि बेबी घर में सबकी लाडली है। वो इस तथ्य से भी अवगत हैं कि उनकी पत्नी गौरी मुँह से स्पष्ट कुछ न कहे। मन ही मन ये मानती है कि ससुराल वाले अभिजात नहीं है मायके वालों की तरह। पति का चीखना चिल्लाना, मारपीट करना, आभिजात्य के अभाव का प्रमाण ठहराती आई है वो। नहीं कार्तिक, ये मिलिट्री वालों के नहीं, मिडिल क्लास वालों के काम है। तो ठुलदा बेबी को पीट नहीं सकते। डीडी को ज़रूर पीट कर रख देना चाहते हैं, लेकिन अपनी पत्नी के आभिजात्य की गरिमा और अपनी बहन की स्वाभिमानी जिद के चलते ये काम भी नहीं हो पाएगा शायद। डीडी को पकड़कर ले आया है चौकीदार। बहुत दूर नहीं भाग सका वो। भाग पाता भी तो लौटकर आना यही था, नायिका से मिलने की इच्छा लेकर। ठुलदा के हाथ में पिस्तौल है और मुँह में अंग्रेज़ी गालियाँ। गौरी बोजियो, यानी भाभी, ठुलदा के हाथ से पिस्तौल ले लेती हैं और अंग्रेज़ी में कहती हैं, क्रोध में अपने को हास्यास्पद ना बनाओ। मुझे इस मामले को सलटने दो। भीतर जाओ और ठंडी बियर पियो। गौरी बोजियो चौकीदार से चले जाने को कहती हैं और देबिया से पूछती हैं मुस्कुराकर, मुझसे तो बात हो चुकी थी, फिर कैसे आया? कुछ रह गया था क्या? देबिया कहता है, मुझे बेबी से कुछ बात करनी थी। गौरी कहती है, जब हमने कह दिया कि बेबी घर में नहीं है, तब समझ जाना चाहिए था कि हम बेबी से बात करने की अनुमति नहीं दे सकते। देबिया को इस बात का कोई जवाब नहीं सूझ रहा है। वो दरवाजे का रुख करता है। तभी बेबी आती है और पूछती है कुमाऊनी में, अरे डीडी, कब आया?
नायक से कुछ कहते नहीं बना। सब लोग खड़े क्यों हो? बेबी ने कहा। बैठ डीडी, बैठो बोजू। तुम लोग बैठो, गौरी बोली। बच्चों की बातें मैं क्या सुनूं? नहीं, तुम बैठो बोजू, बेबी ने कहा। हमें कोई खास बात थोड़ी करनी है। बेबी आराम से बैठ गई। गौरी भी। डीडी सकुचाया हुआ सा सोफे पर अपना न्यूनतम भार डालकर बैठा कि आवश्यक हो तो तुरंत उठकर चला जाए। और क्या हो रहे? बेबी मुस्कुराकर पूछती है, क्या हाल है तुम्हारे? बदस्तूर, बरेली कैसे आया? कोई खास बात? मुझे एक दोस्त से मिलना था। वो ऑटोग्राफ बुक भी लौटानी थी। ऑटोग्राफ बुक मिल गई दया को। तूने उसके लिए कुछ लिखा भी नहीं। खाली दस्तखत कर दिए। मैंने तेरे लिए कुछ लिखा था। उसमें तो कुछ नहीं था। मेरी जेब में है। दिखा? नायक बटुए में सहेज कर रखी हुई एक पर्ची निकालकर नायिका को दे देता है। नायिका पर्ची पढ़ती है और मुस्कुराती है। गौरी पूछती है, मैं देख सकती हूँ? बेबी पर्ची उसकी ओर बढ़ा देती है। नायक का चेहरा निरक्त हो जाता है। गौरी पर्ची पढ़ रही है और नायिका नायक को जबान निकालकर दिखा रही है। जिलेम्बू मारगांठ? गौरी पर्ची बेबी को लौटाती हैं। ये तुम लोगों का कोई प्राइवेट जोक है शायद। जोक ही तो है। नायक निश्वास छोड़ता है। नायिका पर्ची को ब्लाउज में खोसते हुए पूछती है, और क्या प्रोग्राम बन रहा है? मैं आज रात दिल्ली जा रहा हूँ। वहाँ से बंबई के लिए गाड़ी पकड़ूँगा। बंबई तो बहुत बड़ा शहर ठहरा। वहाँ जाकर पहाड़ को तो भूल ही जाएगा। भूलूँगा तो कुछ नहीं, खुद ज़रूर खो जाऊँगा। बंबई बड़ा शहर है और मैं छोटा आदमी। बड़े शहर में जाकर ही तो लोग बड़े बनने वाले हुए बल। शायद मैं कोशिश करूँगा कि किसी लायक बन सकूँ। लायक तो तू हुआ। लायक हो जाने से ही तो किसी के लायक नहीं बन जाता। अच्छा तू किसी के लायक बनने की कोशिश करने वाला है वहाँ बंबई में? हाँ। किसके? जीन सिमंस के? हाँ। सच्ची है भी कोई Jean Simmons? Jean Simmons, Gauri Boju कहती हैं, हॉलीवुड की एक एक्ट्रेस है। मुझे नहीं पता था कि देविया उससे ब्याह करना चाहता है। या ये भी तुम लोगों का कोई प्राइवेट जोक है?
जोक ही तो है, नायक निश्वास छोड़ता है। तुम लोग तो पहेलियों में बात करते हो, गौरी बोजियों टिप्पणी करती हैं। पहेली ही तो है, नायिका नायक की नकल करती है, निश्वास छोड़ती है। मैं, नायक कहता है। तू, नायिका पूछती है। मैं चाहता था कि बंबई जाकर चिट्ठी लिखूं। पता क्या है? हॉलीवुड। जीन सिमंस का नहीं, तेरा। मुझे क्या लिखेगा चिट्ठी में? वही जो पर्ची में रखा। हाँ वो तो लिख दिया। बार बार क्या लिखना हुआ? और भी लिखूँगा कुछ। क्या? मैं किसी के लायक बनने की कोशिश कर रहा हूँ। ये तो दो लाइन की चिट्ठी हुई। जिलेम्बू मारगांठ, मैं किसी के लायक बनने की कोशिश कर रहा हूँ। और भी कुछ लिखूँगा। क्या लिखिएगा वही तो पूछती हूँ। नायिका मुस्कुराती है। मुझे तो कोई चिट्ठी भेजता ही नहीं। तू भेजेगा तो एक नई जैसी बात होगी। सब कहेंगे, बेबी की चिट्ठी आ रही। सब पूछेंगे, क्या आ रही बेबी तेरी चिट्ठी? सबको सुनानी ठहरी ना, इसी से पूछती हूँ कि क्या लिखेगा। यही कि किसी के लायक बनने में क्या प्रगति हुई? इसमें तो हर बार नई बात होगी। अच्छा लेकिन ये तो प्रोग्रेस रिपोर्ट जैसी हुई तेरी। इसे सुनकर दूसरे उबेंगे नहीं क्या? कुछ और भी लिख दूँगा। क्या ज्ञान विज्ञान की बातें? वो तो तू ज़रूर ही लिख देना देबिया, गौरी बोजू कहती हैं। इस सरफिरी का उनसे बहुत भला होगा। यो अगर ज्ञान विज्ञान तुझे इतना ही आता होगा तो इस सिरफिरी को चिट्ठी लिखने का इरादा ही छोड़ देगा। और बेबी बच्ची, हमें कहीं जाना भी है। देबिया को भी ट्रेन पकड़नी होगी शायद। देबिया उठ जाता है। बेबी और गौरी उसे बाहर तक छोड़ने आती हैं। फाटक पर डीडी कहता है, पता नहीं दिया। अरे हाँ बेबी कहती है, कागज़ पेंसिल है? नायक अपनी नोटबुक निकाल कर देता है। बेबी उस पर लिखती है अपना पता और एक सूचना। मारगांठ खोलना मुझे भी नहीं आता। नायक इस वाक्य को पढ़कर या की वाद को प्राप्त होता है। नोटबुक जेब में रखते हुए वो बाहर निकलता है, लेकिन देखता नायिका की ही ओर रहता है। वो चौकीदार से टकरा जाता है। संभल कर सीधा चलता है, पर थोड़ी देर में फिर पलटता है कि देखूँ नायिका है कि गई। नायिका जगह पर है। नायक का पाँव अलबत्ता बेजगह पड़ रहा है गोबर में। नायिका हंसती है, नायक झेपता है, संभलता है, सीधा देखकर चलता है।
अब वो मोड़ पर पहुँच चुका है। अंतिम बार पलट कर देखने का मोह संवरण नहीं कर पाता वो। पलट कर देखता है। नायिका और गौरी बोजियो हाथ हिला रहे हैं। वो भी हिलाता है और हाथ हिलाते आगे बढ़ते टकराता है साइकिल रिक्शा के हैंडल से। इस दुर्घटना क्रम से पार पाने के लिए वो उसी रिक्शा में बैठ जाता है और कहता है, स्टेशन। फाटक से बंगले की ओर जाती हुई गौरी बोजू कहती हैं बेबी से, शिबो, इस लड़के के लिए इतना बतंगड़? तेरे दादा की समझ पर हँसी आती है। बेबी कोई टिप्पणी नहीं करती। इस लड़के के बारे में भले ही उसका कोई निश्चित मत न हो अभी तक, दूसरों का कोई भी मत स्वीकार नहीं है उसे, खासकर गौरी बोजू का। ट्रेन दिल्ली जा रही है, ट्रेन बंबई जा रही है। बगैर रिजर्वेशन है डीडी, सीट पर नहीं, अपने ही सामान पर बैठा हुआ है वो। दरवाजे के पास खिड़की के बाहर झांकते हुए। सैरे दौड़ते हुए आते हैं उससे मिलने। दौड़ते हुए पीछे छोड़ जाता है वो सैरों को। उसकी एक मंजिल है जो मंजिल नहीं है, पड़ाव है। वो बंबई जा रहा है, घर नहीं। नायक का मानस एक विचित्र सी अवधारणा में लीन है। वर्षों वर्षों बैठा रहूँगा मैं इसी तरह इस गाड़ी में, जिसका नाम आकांक्षा है। वर्षों वर्षों अपनी ही पोटली पर, मैले फर्श पर, दुखते कूल्हों, सो जाती टांगों पर बैठा रहूँगा मैं। संघर्ष का टिकट मेरे पास होगा, सुविधा का रिजर्वेशन नहीं। बदलती रहेगी गाड़ी की गति, बदलते रहेंगे ये दौड़ते आते, पर पीछे छूट जाते सैरे। बदलती रहेगी मन स्थिति मेरी। उतरूँगा मैं इसी गाड़ी से उन मंजिलों पर जो मंजिलें नहीं, पड़ाव होती हैं। फिर फिर पकड़ूँगा मैं इस गाड़ी को, क्योंकि घुमक्कड़ अन्वेषक है मेरा संकल्प, और वो देख कर रहेगा मेरी नियति का सारा भूगोल। जहाँ से शुरू होता है क्या वहीं नहीं खत्म होता होगा अपना अपना भूगोल? नायक पूछता है गाड़ी के धचकोलों से। क्या ये गाड़ी ऐसे चक्रपथ पर नहीं चलती कि रातें ऊंघती आँखों में काटता मैं मुसाफिर तमाम उन मंजिलों पर उतर चुकने के बाद जो मंजिलें नहीं पड़ाव होती हैं, किसी बसंती सुबह तड़के जागूँगा और देखूँगा खिड़की से बाहर शीतल निर्मल प्रकाश में आकार लेते उन सैरों को जिनकी गोद में बसा है मेरा घर। नायक पूछता है संवाद में संलग्न पहियों पटरियों से।
क्या घर से शुरू हुई ये यात्रा घर पर ही खत्म नहीं होगी? और क्या बहुत अधिक, बहुत बड़ी, बहुत अधिक भारी ना होगी वो पोटली जिसे लेकर मैं उतरूँगा? उस पोटली की अपेक्षा जिसे लेकर मैं चढ़ा था इस मुद्रिका रेलगाड़ी पर। नायक पूछता है पटरियों के समानांतर चलते, चढ़ते, गिरते तारों से। भावुकता के प्रभाव में नायक करता रहता है ये किशोर चिंतन। किंतु यथार्थ का आग्रह अब उसके सामने प्रस्तुत कर रहा है एक छोटा सा तीखा सवाल। और सब तो ठीक है, पर तेरा घर कहाँ है? मेरा घर? नायक जूझता है इस समस्या से। मेरा घर। मात्र प्रश्न दोहराते चलने से उत्तर नहीं मिल जाता। घर की प्रतीक्षा उदास कर रही है नायक को। कुछ अधिक बढ़ जा रही है ये उदासी इस ट्रेन से दूसरे लोगों को अपने अपने घर पर उतरते देखकर। चलो मुन्नू, मिथिलेश, बब्बी, उठो, घर आ गया। एक आदमी होल्डॉल समेटते हुए अपने बच्चों को हिलाता है और नायक फिर दोहराता है वही प्रश्न, मेरा घर? उधर से पत्र ना आने के कारण नायक थोड़ा सा व्यग्र हो चला था। कहीं ऐसा तो नहीं कि वे नायिका को मिलते ही ना हो। डाक विभाग ने काम करना बंद कर दिया हो, या डाकिया किसी गलत पते पर फेंक आता हो, या नायिका के अभिभावक इन पत्रों को नायिका के हाथ में पढ़ने ही न देते हो, या कहीं ऐसा तो नहीं कि नायिका ने जानबूझकर उसे अंट शंट पता लिख कर दिया हो। ये भी एक मज़ाक हो उसका। नायक डीडी है, इसलिए इन तमाम संभावनाओं का विचार करता है। किंतु नायक भगवान की दया से नायक भी है संप्रति, इसलिए इन संभावनाओं को रद्द करता जाता है। बहुत सोच विचार के बाद वो इस निष्कर्ष पर पहुँचता है कि सारी बात उस दया नामनी के कारण अटकी हुई होगी। जब तक दया का कोई ठिकाना न कर दें, तब तक नायिका और नायिका के पिताश्री के लिए नायिका नायक प्रसंग पर ध्यान देना संभव नहीं है। समस्या का एक ही समाधान है। डीडी स्वयं पहल करके इस दया नामनी का विवाह कहीं और करा दे। अगर वो ऐसा करा सका तो उसे पुण्य लाभ होगा और ये पुण्य लाभ नायिका से उसके मिलन का मार्ग प्रशस्त कर देगा। महाराष्ट्र से ही गए थे कभी वे ब्राह्मण जो अब कुमाऊनी कहलाते हैं। लेकिन उनमें से बहुत कम ऐसे हैं जो अब लौटकर महाराष्ट्र में बस गए हों।
बंबई के एक ऐसे दुर्लभ पंत परिवार के कुलदीपक कृष्णानंद से परिचय है डीडी का। बैंक में क्लर्क है, अफसर हो जाने की उम्मीद है। साहित्यानुरागी है। रूपाभ और प्रतीक की प्रतियाँ हैं उसके पास। और सबसे बड़ी बात, एक बार उसके पिता ने कहा था कि हम तो तीन पीढ़ियों से बंबई में हैं, पहाड़ से संपर्क ही कट गया। तुम जाते रहते हो, कोई अच्छी सी लड़की हमारे किशन के लिए ढूंढ दो। वो अच्छी सी लड़की ढूंढ ली गई, दया। सुधा के विवाह की जो एकमात्र तस्वीर डीडी को भेजी गई है, उसमें दया कैमरे के ठीक सामने खड़ी है, लेकिन कैमरे की ओर देख नहीं रही है। थोड़ी बनी ठनी है, इसलिए आकर्षक दिख रही है। दृष्टि थोड़ी सी झुकी हुई है, चेहरे पर सौम्य गंभीर भाव है। वो कुल मिलाकर ऐसी भली घरेलू कामकाजी लड़की प्रतीत हो रही है, जिसके विषय में आपका ये कहना कभी झूठ नहीं माना जाएगा कि वो साहित्यिक रुचि संपन्न है और कविताएँ भी लिखती है। डीडी ने इस फ़ोटो को लेकर तुरंत कृष्णानंद पंत से संपर्क किया। कृष्णानंद से उसने दया की इतनी प्रशस्ति की, ऐसी शब्दावली में की कि कृष्णानंद कुछ और ही समझ बैठा। फिर तुम उससे शादी क्यों नहीं कर लेते? डीडी ने सफ़ाई में बताया, मेरा तो अभी खुद कोई ठौर ठिकाना नहीं है। कृष्णानंद ने जो कुछ समझा था गलत, वो और भी पुष्ट हो गया। एक मित्र का इस तरह प्यार की कुर्बानी देना विह्वल करने लगा उसे। वो बोला, वो तुम्हारे जम जमा जाने का इंतज़ार कर लेगी। तुम जिसे इतना अच्छा मानते हो, वो क्या तुम्हारे लिए इतना भी नहीं कर सकती? और फिर जैसा तुम कह रहे हो, स्वयं उस लड़की ने संघर्ष का जीवन बिताया है। तुम लोग तुरंत भी शादी करना चाहो तो वो यहाँ संघर्ष के कुछ और दिन बिता सकती है। साहित्यिक लोगों की बातचीत में इस तरह का घपला हो ही जाता है। उनमें शब्दों के बहुत अधिक अर्थ निकालने की प्रवृत्ति जो होती है। डीडी ने अब जितना ही समझाया, कृष्णानंद उतना ही गलत समझता चला गया। अब एक ही उपाय था। उस फ़ोटो को फिर सामने रखा जाए। फ्रेम से बाहर देखती हुई लगभग कट गई किसी से बोलती वो जो खड़ी है एक और लड़की, कृष्णानंद का ध्यान उसकी ओर दिलाया जाए और कहा जाए कि मैं दया से शादी इसलिए नहीं कर सकता क्योंकि मैं इस लड़की से शादी करना चाहता हूँ और इस लड़की से मेरी शादी इसलिए नहीं हो पा रही है कि दया उसकी बड़ी बहन है और जब तक बड़ी बहन की शादी ना हो, उसकी शादी की बात नहीं हो सकती, समझे? ऐसे समझाने पर तो साहित्यकार तक समझ जाते हैं।
बेबी को कुछ भी लिखने में बहुत आलस आता है। बेबी को ये विश्वास ही नहीं हो पाता कि कभी मैं भी कुछ लिख सकती हूँ। शाला से गणित के अतिरिक्त किसी विषय का गृह कार्य मिला हो तो वो निसंकोच दूसरों से पूछ पूछ कर लिखती है। वैसे ही जैसे सब्ज़ी दूसरों से पूछ पूछ कर छौंकती बनाती है। मात्र परीक्षा में ये संभव नहीं हो पाता, इसीलिए कठिनाई से उत्तीर्ण हो पाती है। डीडी को पत्र लिखते समय भी परामर्श असंभव है उसके लिए। पिताजी से पूछे तो वो पूछ बैठेंगे, ये शब्द किस संदर्भ में लिखना है? दयादी से पूछते हुए संकोच होता है। उसे कैसे बताएगी कि डीडी को पत्र लिख रही है? कुछ ही दिन पहले की बात होती तो ऐसा संकोच न होता। क्यों होने लगा है संकोच, ये सोचना चाहती है बेबी, लेकिन सोचने में भी आलस आता है उसे। तो जो पत्र लिखा है उसने, वो निश्चय ही तैतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करने योग्य है, और सो भी परीक्षक की अनुकंपा से। किंतु जब परीक्षक प्रेमी भी हो, तब अनुकंपा के विषय में शंका कैसी? प्रिय डीडी, मधुर स्मृति। अत्र कुशलंच तत्रास्तु। पत्र तेरे मिले, कुशल से है, जानकर प्रसन्नता हुई। हम लोग भी राज़ी खुशी हैं। प्रगति कर रहा है, जानकर प्रसन्नता हुई। तू बंबई में रहकर बंबई जितना बड़ा बन। तेरे पत्र समझ में नहीं आते। पढ़ती हूँ, बाबू से मतलब पूछती हूँ। बाबू भी पढ़ते हैं, प्रशंसा करते हैं। मेरे तिमाही इम्तिहान हुए, गणित छोड़कर बाकी पेपर साधारण हुए। देखो क्या होता है। पास तो हो ही जाऊँ शायद। हिस्ट्री में थोड़ा डर जैसा लग रहा है। तूने पूछा कॉलेज में क्या होता? कॉलेज में हमारे लिए कुछ नहीं होता कहा। भोर का तारा खेला ड्रामा वालों ने। महाबोर था। तूने पूछा है मैं क्या पढ़ती हूँ करके। मैं कुछ नहीं पढ़ती। दयादी पढ़ती है। एक ही किताब कई बार पढ़ लेती है। कैसे पढ़ती होगी? मेरे कहने पढ़ी ही नहीं जाती। नींद आती है। तू बहुत पढ़ा लिखा है। तेरी बुद्धि बड़ी है। मैं मूर्ख हूँ। अब मैं सोच रही होशियार बनूं करके, तेरा पत्र समझ सकूँ करके। मुश्किल ही हुआ, पर कोशिश करनी ठहरी। मैंने बाबू से कहा है कि मुझे पढ़ाओ, देखो क्या होता है। हम कुछ करना चाहें तो कर ही सकने वाले हुए, नहीं? वैसे अभी तो मैं पूरी भ्यास, यानी मूर्खा, कुछ भी नहीं आने वाला ठहरा मुझे। किसी भी बात का सीप नहीं हुआ।
सीप यानी शऊर। न घर के काम में अच्छी, न पढ़ाई लिखाई में। सुई में धागा भी नहीं डाल सकने वाली हुई। मैं ठहरी किसी लायक, लेकिन बनूँगी। मन में ठान लेने वाली बात हुई। ठान लू करके सोच रही, देखो क्या होता है। मुझे किसी के लायक नहीं बनना, अपने ही लायक बन जाऊँ, बहुत होगा। तू किसी के लायक क्यों बनना चाहता? तेरे भीतर सभी गुण ठहरे। तू अपने को लायक जो बनाना चाहेगा तो कितना बड़ा जो आदमी नहीं बन जाएगा। आज पत्र लिखने का विशेष कारण ये है कि बाबू ने कहा है कि डीडी को पत्र लिख। बाबू बहुत अच्छे हैं। बाबू तेरे जैसे हैं। जब देखते हो तब किताबों में सिर दिए रहते हैं। उनके पास बहुत किताबें हैं। तेरी उनकी अच्छी विधि लगेगी। विधि लगनी यानी पटरी बैठना। बाबू तुझे पत्र भेजेंगे। बाबू तेरी शादी दयादी से करने को कह रहे। जो तुझे गिरस्ती बसानी ही हो तो दयादी से भली लड़की नहीं मिल सकती। दयादी घर के हर काम में होशियार हैं, पढ़ने में भी। बीए में उनकी फ़र्स्ट क्लास श्योर है। संस्कृत में फूल में से फूल हैं, गणित में भी। तू शादी के लिए मना मत करना। जीन सिमंस कोई सच्ची मुच्ची थोड़ी होगी। मैंने यहाँ लड़कियों से पूछा, किसी ने नहीं देख सुन रखी तेरी घोड़े की जीन? तेरे पास उसकी तस्वीर है क्या? अब पत्र समाप्त कर रही, नींद आ रही। बाय बाय टाटा। तहां सबसे मेरा यथा योग्य कहना, जो तू वहाँ अकेला ही ठहरा, जीन सिमंस नहीं ठहरी तो अपने से ही कहना। शुभम, बेबी। बेबी ने इतना लंबा पत्र पहले कभी नहीं लिखा था। इसे पूरा करके उसे संतोष हुआ। उसमें विश्वास जागा कि कोशिश करने पर वो भी डीडी की तरह लंबा चौड़ा पत्र लिख सकेगी। पत्र को लिफाफे में डालकर उसने पता अंग्रेज़ी में लिखा। पते में और तो और शहर का नाम तक गलत लिखा हुआ था। B U M B A I, Bombay. डाक विभाग वालों की महती कृपा कि पत्र ठीक ठिकाने पर पहुँचा और लगा भी ठीक निशाने पर। जो इस पत्र को बार बार चूम रहा है बार बार ऐसे डीडी से हमारा इस पत्र की शुद्ध साहित्यिक दृष्टि से समीक्षा की अपेक्षा रखना अनुचित ही कहा जाएगा। डाक वाले जब तक मुंबई को बॉम्बे समझ लेते हैं, तब तक हमारा बुद्धिजीवी नायक इस पत्र को प्रेम पत्र क्यों न समझ ले?
डीडी के अनुसार ये बहुत ही उच्च कोटि का प्रेम पत्र है। नायिका ने दयादी से विवाह की बात उठाई है तो पारिवारिक आग्रह के पालन के निमित्त ही। इसे अन्यथा समझना गलत होगा। नायिका ने स्पष्ट संकेत दिया है कि नायिका के पिता अर्थात नायक के भावी श्वसुर को नायक बहुत पसंद है। यह आशाप्रद तथ्य है। नायिका ने प्रेरक सूत्र दिया है, यदि संकल्प दृढ़ हो तो मानव क्या नहीं कर सकता, बन सकता। मानव विशेष डीडी इसी संकल्प के सहारे अपनी समस्त अयोग्यता के बावजूद बेबी से प्रेम कर सकता है, उसका पति बन सकता है। वर्तनी की अशुद्धियाँ क्षम्य हैं। नायक चार छह पुस्तकें लिख चुके साहित्यकारों को ह्रस्व और दीर्घ की गलतियाँ करते देख चुका है। भाषा का तेवर हर किसी का अपना होता है। इसमें तानाशाही नहीं चल सकती पंडितों की। नायिका की भाषा में प्रीतिकर आंचलिक रंग है। ये संस्कारी नायिका की विनम्रता है कि उसने अपनी कमियों को रेखांकित किया है और दया की तुलना में अपने को हीन ठहराया है। जो लड़की किसी और के क्यों अपने लायक बनो ऐसा कह सकती है, वो मूर्ख हो ही नहीं सकती। ये वचन ही इस बात का अकाट्य प्रमाण है कि नायिका का चिंतन अधुनातन है। यदि नायक और नायिका दोनों अपने अपने लायक बनने में जुटे रहे तो विश्वासपूर्वक कहा जा सकता है कि एक दूसरे के लायक बन जाएँगे। इस घर घुस्सू सदा दूसरों का मुँह जोहने वाले और दूसरों की दुहाई देने वाले समाज में नायक और नायिका को भला अपनी तरह अपने अपने योग्य बनने में जुटे हुए जीवन साथी कहाँ मिल पाएँगे? इसमें ऊहापोह और पुनर्विचार के लिए अब कोई स्थान नहीं। बात सारी तय है। दया का विवाह कृष्णानंद से करा दीजिए और फिर बेबी के साथ स्वयं फेरे लगाने की तैयारियाँ कीजिए। नायक ने नायिका के पिता के पत्र की प्रतीक्षा भी नहीं की और माटुंगा जा पहुँचा। दया कृष्ण मिलन का मंच तैयार करने के लिए। इसमें उसे आंशिक सफलता मिली। किशन के पिताजी ने कहा कि साम्य होता हो, यानी कुंडलियाँ मिलती हो तो बात आगे बढ़ाई जा सकती है। उन्होंने डीडी को चिरंजीव कृष्णानंद पांडेय का चिन्ह, अर्थात जन्मांग चक्र भी दे दिया। शास्त्री जी का आरंभ में ये विचार था कि आयुष्मान देवी दत्त तिवारी को विस्तार से पत्र लिखें। अपनी पुत्री के नाम अब तक प्राप्त उसके समस्त पत्रों का विवेचन करें। किंतु लेखनी उठाने पर उन्हें सद्बुद्धि प्राप्त हुई और उन्होंने डीडी से शास्त्रार्थ तब तक के लिए स्थगित कर दिया, जब तक वो दया से विवाह करके जामाता न बन जाए।
लोकमत है कि ममिया श्वसुरम किम श्वसुरम, किंतु भांजी का सब कुछ होने के नाते ये ममिया श्वसुर विशिष्ट स्थान का दावेदार हो ही सकेगा। तो शास्त्री जी ने लिखा, परम प्रिय चिरंजीव देवी दत्त प्रति शुभाशीष। शंचो भूयात। आयुष्मती मैत्रेयी के नाम भेजे गए तुम्हारे पत्रों के संदर्भ में मेरा पत्र भेजना साधारण शिष्टाचार के विरुद्ध ही कहा जाएगा। किंतु तुम जानते ही हो, वयोवृद्ध होने पर और कुछ मिले न मिले। आवश्यकतानुसार मर्यादित क्रम करने किंवा नूतन मर्यादा स्थापित करने की अनुज्ञा तो मिलती ही है। तो इस बूढ़े को घृष्टता का सुख लूट लेने देने में तुम्हें विशेष आपत्ति नहीं होनी चाहिए। एक घृष्टता और भी की है इस बूढ़े ने। अपनी पुत्री के नाम तुम्हारे पत्र पढ़ डाले हैं। उसे समझाने के लिए पढ़ने पड़े। ये लाचारी सुखद ही रही। मेरा व्यवसाय पुस्तकालयों में चिर निद्रालीन साहित्य की चीर फाड़ का रहा है। जो वृत्ति थी, सो प्रवृत्ति भी बन गई। समसामयिक लेखन की ओर बहुत कम ध्यान जाता है। और सच कहूँ, कभी कुछ पढ़ता भी हूँ तो सुहाता नहीं। इन पत्रों को पढ़कर अवश्य ये ललक उठी मन में कि तुम्हारी रची पुस्तकें पढ़ूं। सुनता हूँ आयुष्मती दया के पास वे थीं भी, किंतु कोई सज्जन उन्हें ले गए हैं और जैसा बहुधा होता है, लौटाना भूलते चले जा रहे हैं। मैंने सुना नैनीताल में तुमसे बच्चियों ने दया की बात चलाई थी। सामान्यतः बच्चियों की बात इसी योग्य होती है कि इस कान से सुनकर उससे निकाल दी जाए। किंतु जितना मैं आयुष्मती दया को जानता हूँ और जितना इन पत्रों के माध्यम से तुम्हें जान सका हूँ, उसे देखते हुए यही कहने को बाध्य होता हूँ कि बच्चियों ने ये बात तो बुद्धिमत्ता की ही कही। स्वजन की शंसा करते किंचित संकोच होता है। तथापि इतना अवश्य कहना चाहूँगा कि आयुष्मती दया में वे सारे गुण हैं जो विधाता अपने दुखी और सताए लोगों को करुणाद्र होकर अंतिम क्षण देता चला आया है। स्वयं तुम्हारा जीवन संघर्षरत रहा है, अस्तु विधि का ये विडंबनापूर्ण पक्ष तुमसे छुपा नहीं है। कन्या तुम्हारी देखी हुई है और साक्षी है तुम्हारे पत्र कि रूप मर्मज्ञ भी हो तुम। इसीलिए उसके चेहरे मोहरे के विषय में मेरे कुछ कहने की आवश्यकता नहीं। गृह कार्य में दक्ष है, संयुक्त परिवारों में पली है, मिलजुल कर रहना जानती है। विद्यार्जन की असीम लालसा है उसमें, साहित्य से अनुराग है, लिखती भी है कुछ यदा कदा।
इसे मेरी घृष्टता ही कहो कि तुम दो कल्पनाशील व्यक्तियों के संदर्भ में मैं निठल्ला यहाँ बैठा बैठा स्वयं इस सुखद कल्पना में लीन हो चला हूँ कि मेरे पास अपने पूर्वजों के समय की और स्वयं अपनी एकत्र की हुई जो पोथियाँ हैं, उनका उत्तराधिकार, वंश में पांडित्य की जो परंपरा रही है, उसका भार संयुक्त रूप से तुम दोनों को सौंपने का अवसर मिलेगा मुझे। मेड इन डेविल्स वर्कशॉप है ये प्रस्ताव, किंतु प्रकृति में अपवाद सर्वत्र हैं। खाली दिमाग की वो सूझ खूबसूरत भी हो सकती है। संबंधों के विषय में तुम निश्चिंत रह सकते हो। कन्या स्वयं ढोलीगांव की है, मालकोट आधार में है और बूढ़ा मालकोट गली में। मालकोट यानी ननिहाल और बूढ़ा मालकोट यानी बाप का ननिहाल। कन्या के पिता के विषय में संभव है कुछ अल्पज्ञानी लोग तुमसे ये कहें कि वो खपती थे। ये सर्वथा मिथ्या है। राजीव लोचन जी काशी में दीक्षित प्रकांड पंडित थे, जो पत्नी के अकाल निधन के बाद विरक्त वृत्ति हो गए। इसी विरक्ति को कुछ सांसारिक लोग खप्त की संज्ञा दे बैठे हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि तुम मेरे प्रस्ताव का सहानुभूति पूर्वक विचार करोगे। तुमने अपने पत्रों में बहुत कुछ ऐसा लिखा है जिसकी प्रतिक्रिया में कुछ कहने को मेरा अध्यापक मन ललकता है। इस ललक पर तब तक के लिए अंकुश लगाए लेता हूँ, जब तक ईश कृपा से विधिवत साक्षात और संबंध न हो जाए। कुछ बातें ट्यूटोरियल में आमने सामने बैठकर ही ठीक से हो पाती हैं। फिर भी एक बात कह ही दूँ, एक घृष्टता और सही। तुम संस्कृत विधिवत पढ़ो। नहीं पढ़ी है तो इसी से स्पष्ट है कि प्रस्तुतिकरण को प्रस्तुतिकरण लिख जाते हो। और किसी चीज़ का विचार करने की अपेक्षा तुम्हें किसी चीज़ पर विचार करने में अधिक आस्था है। यदि मूल ग्रंथ स्वयं न पढ़ोगे, स्वयं उसकी व्याख्या न करोगे और हमारे जैसे तथाकथित वर्तमान आचार्यों की बकबक में से थोड़ी इसकी, थोड़ी उसकी लेकर मिलाओगे और इस चिंता चूर्ण को तदंतर पाश्चात्य मधु में मिला दोगे तो अपथ्य ही तैयार होगा। पत्रोत्तर की प्रतीक्षा रहेगी। शुभम। विष्णुदत्त शास्त्री। जब तुम उसको पत्र लिख रहे होते हो, तब तुम अपने को ही पत्र लिख रहे होते हो, निसंदेह। किंतु उर में विह्वलता भरता प्रश्न ये है कि जब तुम उसके पिता को लिख रहे होते हो, तब किसे लिख रहे होते हो? तर्क यही उत्तर देता है कि अपने पिता को। किंतु डीडी ने अपने पिता को देखा तक नहीं कि जानता कि पिता को पत्र कैसे लिखते हैं।
अंत में डीडी फैसला करता है कि वैसा ही संक्षिप्त और शुष्क पत्र लिखूं, जैसा यदा कदा अध्यापकों, संपादकों के नाम भेजना पड़ा है। सरस साहित्यिकता में यों भी टांग खिंचने का खतरा है। बुढ़ऊ ने पहले और ऐलानिया हल्के झटके में ही उसे हिंदी के उन यशस्वी लेखकों की पंगत में बैठा दिया है, जिनसे वर्तनी की भूलें हो जाती हैं। अत्र कुशलंच तत्रास्तु। पत्र मिला, समाचार विदित हुए। ऐसे शुष्क रोजमर्रापन से अपने को बचाते हुए डीडी ने ये लिख दिया कि मैं आपके प्रस्ताव से धन्य हुआ, लेकिन दुर्भाग्य से उसे स्वीकार करने की स्थिति में फ़िलहाल नहीं हूँ। जब तक रोटी रोजी का कोई ठिकाना न हो जाए, विवाह की बात सोचना व्यर्थ है। दया ने जीवन में बहुत कष्ट देखे हैं। उसे मेरे साथ विवाह करके और कष्ट झेलने के लिए बाध्य करना सर्वथा अनुचित होगा। दया वास्तव में बहुत सुंदर, सुशील और योग्य लड़की है। इसके लिए इसके जैसा ही एक बार मैंने यहाँ बंबई में खोज निकाला है। उसका चिन्ह भेज रहा हूँ। यदि साम्य होता हो और आपको ये संबंध स्वीकार हो तो बात पक्की करा दूँगा। ये लोग मालौंज के पंत हैं। लड़के का मालकोट कुताल गाँव में है और बूढ़ा मालकोट स्यूनरा कोट में। लड़का बैंक में क्लर्क है। अफसरी की परीक्षा दी है और उसमें उसका उत्तीर्ण होना सुनिश्चित है। देखने में अच्छा है, स्वभाव से शांत। कोई व्यसन नहीं है उसे। साहित्यानुरागी है। बहनों के विवाह हो चुके हैं। अकेला बेटा है।